प्रमेश्व के वचन के लिए और येश्व मसी की गवाई के लिए मार डालना जाने वाला जरह उनकी भी गिंती पूरी हो जब वो पूरे हो जाएंगे तो मैं एकटा सबका बदला लूँगा फिर मैं अपना कुरोदे दिखाऊंगा इस दुनिया के लोगों पे जुनोंने मे अशिदे आमीन हम बात कर रहे हैं परकाशित वाक्य की पुस्तक के बारे में परकाशित वाक्य के साथ खंडों में से तीसरे खंड में हैं परमेश्व का स्यासन और साथ मोहर बंद पुस्तक के बारे में परमेश्व पिसले संदेश में हमने देखा था परकाशित वाक्य के बारे में जो है वह ज़्यादा सीका था आज हम उससे आगे जो है को सीखेंगे और विशिज दोर से दस्वेकत को हम फिर से पढ़ेंगे और पांच्वी मोहर के बारे में सीखेंगे की पर्मिशा का वचन क्या कहता है परकाशित वाक्ये छे अध्याय और उसका दस्वापत है उन्होंने बड़े शब्दे से पुकार कर कहा हे स्वामी हे पवित्र और सत्य तु कब तक न्याय ना करेगा और प्रत्वी के रहने वालों से हमारे लहू का बदला कब तक ना लेगा उनमें से हर ए एक को श्वेत वस्तर दिया गया और उनसे कहा गया और थोड़ी देर तक विश्वाम करो जब तक कि तुम्हारे संगी दास और भाई जो तुम्हारे समान वद होने वाले हैं उनकी भी गिंती पूरी ना हो ले पहले हम दस्वेपत की बात करते हैं यह जो वद किये गए लो कैसे हैं वद किये गए लोग वो लोगों का जो लहू है वो भूमी से पुकारता है जैसे हाविल का पिछले संदेश में उनने उधारन दिया था कि हाविल का परमेशक कहता है कि तेरे भाई का लहू जो है भूमी से मुझे पुकारता है उसके बारे में बात्चित हो रही है ये किसको पुकारते हैं अब सवाल यह देखें बड़े शब्दे से पुकारते हैं अब यहां पर जो है बड़े शब्दे से पुकारने का मतलब है उची आवाज में जोर से पुकार रहे हैं एक व्याकुलता है उनके पुकार के अंदर एक उतेजना है उनके पुकार के अंद जिए मियारमी इस प्लटा ने का कार्भू का इसे व्याकुलता वो दिखाई दे रही है उनकी पुकार के अंदर जो है उची आवाज में जोू वो पुकार रहे हैं और नियाय की जो है was वो मांग कर रहें उस व्याकुलता के साथ अब पुकार किसके लिए रहे हैं, किसको पुकार रहे हैं वो, हे स्वामी, अब यहाँ पर स्वामी किसको कहा गया है, यहाँ पर ध्यान दी देगा, जरा हमें इन चीजों को जानना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, जब आप मती तेई सध्य है, उसका दसपत पढ़ेंगे, यहाँ पर कह लिख सवामी हमारा एक है, मती में लिखा हुआ है कि हमारा एक ही सवामी, हम प्रत्वी पर किसी को अपना सवामी ना कहें, आज बहुत से सवामी है, सवामी सिर्फ प्रभुयेश्य मसी है, परमेश्वर है जिसको हम सवामी कहते हैं और हमारा एक ही सवामी है, जिसका नाम पवित्र कौन है ये सत्य अब बद किये गए लोग जो है उस पवित्र को और उस सत्य को पुकार रहे हैं जो सौमी है परकाशिद वाक के तीन अध्या उसके साथ को जवाब पढ़ेंगे तो वहाँ पर फिल्दिया फिल्दिया की कलीसिया जो है उसके दूद को जो है वो को कोई खोल नहीं सकता वो ये कहता है अब यहां पर जो है परकाशिद वाक्य की पुस्तक तीन अध्या उसके साथ पद में लिखा है कि सत्य कौन है और पवित्र कौन है अर्थात प्रभी येशु मसी जो दावद की कुझी रखता है जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता बंद की हुए को कोई खोल नहीं सकता ये बात जो है प्रभी येशु मसी के बारे में जो है बिलकुल इस परस तरीके से जो है वो बताई जा रही है अब यहां पर जो है दो सवाल है ये परमेश्व के वचन के कारण और येशु की गवाई के कारण जो है बद किये लोग हैं और ये येशु मसी से जो हैं दो सवाल करते हैं ये लोग और कौन से दो सवाल कर रहे हैं तू कब तक न्याय ना करेगा और प्रत्विक के रहने वालों से हमारे लहु का बदला कब तक ना लेगा ये दो बाते जो है वो येशु मसी से जो है वो पूछ रहे हैं और जो है येशु मसी के आगे जो है वो न्याय की गवार लगा रहे हैं जी आ न्याय की गवार लगा रहे हैं और इन दोनों प्रशनों का उत्तर ये है कि येशु मसी जो है वो न्याय करता है और उसका बदला लेना जो है येशु मसी के हाथ में है कि वो उनका बदला वो लेगा क्योंकि येश्व मसी के पास जो है क्यों वो कह रहे है सौमी तु कब तक हमारा नयाय नहीं करेगा है पवित रहसत तु कब तक हमारा नयाय नहीं करेगा क्योंकि येश्व मसी जो है उसके हाथ में जो है परमेश्वन में जो है उसके पिता ने जो है स्वर्ग ये पिता जो है उसने सारा नियाय का काम प्रवी येशु मसी के हाथ में सौंप रखा है मैं आपको बता देता हूँ आप निकाल लीजे योना पांच अदे है उसका बाइस पत मैं यहाँ पर पढ़ता हूँ पिता किसी का नियाय नहीं करता परंतु नियाय करने का सब काम पुत्र को सौंप दिया है पिता जो है वो किसी का नियाय नहीं करता है नियाय करने का सारा अधिकार किसके पास है ये शु मसी के पास है और इसलिए जो प्रत्वी पर जिनके प्राणों को यहना देख रहा है जो पांचमी मोहर खुलती है, कि वेदी के नीचे देखा, यानि प्रत्वी पर उनके लहू को देखा, जो पुकार रहे हैं, किसको पुकार रहे हैं, उस स्वामी को पुकार रहे हैं, जो सिर्फ एक ही स्वामी है, जिसका नाम प्रवियेशुमसी है, उसके अलावा कोई स्वा आप जिन उसको पुकार रहे हैं और उससे कह रहे हैं कि तु कब तक हमारा नियाई नहीं करेगा और कब तक हमारा पल्टा ना लेगा यहां दीजिए अब यहां जो है हम रोमियों बाराध है उसके 19 पत्में पॉलूस क्या कहता है ये प्रियो बदला ना लेना परंतु परमेश्व के क्रोध को अफसर दो क्योंकि लिखा है बदला लेना मेरा काम है प्रभू कहता है कि मैं ही बदला लूंगा वेविस्था वेवरां 32 उसका 35 भी आ पड़ सकते हैं अब यहां क्या कहता ह कि हमें बदला नहीं लेना चाहिए और वो कहता है कि परमेश्व की क्रोध को अफसर अगर आपके साथ किसी ने मुरा किया है और आप जो हो इतने सक्षम नहीं हो अगर सक्षम भी हो तब भी आप बदला मत लें क्यों ना लें क्योंकि यदि आप बदला लेंगे तो आप दुनिया के चक्कर में या कानून के विवस्था के चकर में आप फद जाएंगे और आपका जीवन आपके परिवार के लोगों का जीवन बरबाद हो जाएगा आपके खार इसलिए कहता कि परमेश्व को बदला लेने दो, जब परमेश्व बदला लेता है, परमेश्व के कुरोद को जब हम अफसर देते हैं कि प्रभू तो हमारा बदला लेना, जब परमेश्व के हाथ में अपना नियाय रख देते हैं, जब परमेश्व के हाथ में अपना बदला रख देते हैं जब परमेश्व लेता है न., तो आप के ओपर आच नहीं आएगी, आपके ओपर कोई कुष़न मार्क नहीं बनाएगा कि इसने क्या कर दिया, इसने कानून को अपने हाथ में ले लिया है आप कानून को अपने हाथ में मत लीजिए अगर आपके कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है या कुछ भी नहीं हो रही है तो परमेश्वर के हाथ में सौप दीजिया और फिर देखिए आप जब परमेश्वर बदला लेता है जब परमेश्वर आपके लिए लड़ता है जब परमेश्वर आपके खातिल लड़ाई में उतरता है तो उसके सामने कौन खैल सकता है उसका कुरोध का सामना कौन कर सकता है और इसलिए ये जो लोग हैं इन्होंने अपना बदला नहीं लिया इन्होंने उस विरोधियों का सामना नहीं किया बलकि परमेश्वर के हाथ में सौद्या की परमेश्वर तु हमारा बद ले और परमेश्वर का वचन यही कहता है और हमें यही करना चाहिए यहां पर जो है दसमे पद में जो बात लिखी गई है वो यही है फिर 11 मार्ट जो पद है उनमें से हर एक को शोयत वस्तर दिया गया और उनसे कहा गया कि थोड़ी देर विश्याम करो जब तक कि तुम्हारे संगी दास और भाई जो तुम्हारे समानवद होने वाले हैं उनकी भी गिंती पूरी ना हो ले अब शोयत वस्तर का मतलब क्या है कि प्रभू की ओर से जो है पूर रूप से पवित्रता धारन किये गए लोग है इन्होंने प्रभी येश्व मसी की ओर से प्रभी येश्व मसी ने इन्हें पूर रूप से पवित्रता धारन कराई है पवित्र किया हुआ है ये परमेश्व क के लिए पवित्र किये गए लोग हैं श्वेत्वश्टर का मतलब यह होता ही है कि हमने जैसे आज प्रित्वी पर देखते हैं कि हम सब्वेत्वश्टर पहने हुए अपने आपको बगला भगत समझने लगते हैं तो यह चीज नहीं है वह पवित्रता अंदर से होनी चाहिए अब कैसे होनी चाहिए मैं आपको इसका उधारन देना चाहता हूँ बहुत बढ़िया उधारन है देखे आदम और हवा जब तक उनके जीवन में पाप नहीं था वह पवित्र थे और बिल्कुल नंगे थे उनको उनके शरीर के उपर कोई वस्तर नहीं था नंगे थे परन् दूसरे का नंगापन या अपना नंगापन दिखाई नहीं दे रहा था परन्तु जब पाप आया और वह धर्मिक्ता के वस्तर उतर गये तब उनको शरब महसूस होने लगी उन्हों पर शुप गय और उन्होंने अंजीर के पत्तों का एक बाड़ा बना कर उसको अपने चारो तरब ढख लिया, अपने नंगेपन को ढख लिया, उनको नंगापन दिखाई देने लगा, तो कहने का मतलब क्या है, कि श्वेत वस्त का मतलब है कि पवित्रता धारन कर लेते हैं, तो हमारी आत्मा मे में भी नंगापन जो होता है, वो नहीं होता है, और यहाँ प्रभु का जो कतन है, यहाँ प्रभु इन वद किया हुए लोगों से कहता है, कि तुम थोड़ी देर और विशाम करो, देखे पवित्रता धारन करवाता हूं, उन्हें एक जगहा रखता है, और कहता है, सी सांती और रख लो, बस अब मैं तुमारा पलटा लेने ही वाला हूं, चिंता मत करो, परिशान मत हो, बस थोड़ा सा समय, थोड़ा सा धीरज और रुख जाओ, जहाँ तुम इतना रुके हो, थोड़ा सा धीरज और रख लो, थोड़ा सा विशाम और कर लो, और मैं तुम तुम्हारे जो संगीत आसे तुम्हारे जो और भी बहुत से भाई भेने जो वद होने वाले हैं जिनको परमेश्व के वचन के लिए और येशु मसी की गवाई के लिए माला डालना जाने वाला जरह उनकी गिंती पूरी हो जब वह पूरे हो जाएंगे तो मैं एकटा सब का बदला लूँगा फिर मैं अपना कुरोद दिखाऊंगा इस दुनिया के लोगों पर जुन्होंने मेरे लोगों को बे मतलब में घात किया है तब दिखाऊंगा मैं अपना कुरोद यहां प्रभी येशु मसी यही कह रहा है और मैं आपको बता देना चाहता हूं 31 AD से लेकर 313 AD तक और 538 से लेकर 1798 ईसवी तक जब आप पड़ेंगे जब आप रोम का इत्यास पड़ेंगे तो यहां पर जो है मसीही यही यह लोगों के बारे में जब आप पड़ेंगे मसीही यही यही लोगों का बहुत बुरे से कतले आम किया गया था बहुत सताओं किया गया था बहुत से लोगों को मान डाला गया था परमेश्य का वचन जो बताता है और यह इत्यास जो है वो बताता है और 31 AD से लेकर और 313 AD तक में तो बहुत ही भ्यंकर जो मसीही लोग थे जिनको सताया और मान डाला गया और जंगली जानवरों के बीच मे उनको खाल में जो है, वो चुनवा दिया गया, जिंदा आग में छला दिया गया, बहुत सी यातनाई जो है, वो उनको दी गई है, जिसको आप देख भी नहीं सकते, सुन भी नहीं सकते, ति भेंकर यातनाई जो है, वो उनको दी गई है, और परमेश्य कहता है कि उनकी भी ग परण के लोग हैं जब आप पढ़ेंगे परकाशिद्वा के साथ अध्याय उसका एक से आठ तक एक लाग चवालीस हदार लोगों की संक्या जो है वहाँ पर दी गई है और एक लाग चवालीस हदार लोगों पर जो है वो मोहर की गई है परंतु जब आप उसके नौ पत को प हासा में से एक बड़ी भीड जिसे कोई गिन नहीं सकता था शोयत्रवस्तर पहने हैं और अपने हातों में खजूर की डालिया लिए हुए स्यासन के सामने और मेमने के सामने कड़ी है अब यहां देखे एक बढ़ी भीड है जी आ उनकी भी संक्या वो संक्या प्रभू जान और खजूर की डालियों का मतलब क्या होता है ये विजे ही लोग हैं इन्होंने बुराई के ओपर उन कलेशों के ओपर विजे पराप करी है पुराने समय में जब राजा लोग यूद जीत कर आते थे तो उनके सैनिकों के हाथ में खजूर की डालिया हुआ करती थी और वो उस महा कलेशकाल से विजे होकर निकले हैं उस बुराई से विजे होकर निकले हैं उस बुराई पर इन्होंने विजे प्राप्त जो है प्राप्त कर ली है जय प्राप्त कर ली है ये वो लोग है और परमेश्व का वचन भी कहता है कि क्या कहते हैं ये यूद में विजे पा हैं और कहां से आए हैं मैंने उनसे कहा ये स्वामी तू जानता है उसने मुझसे कहा ये वे हैं जो उस महा कलेश में से निकल कर आए हैं इन्होंने अपने अपने वस्त्र मेमने के लहू में धोका शुयत किये हैं देखें महा कलेश काल से जैसे मैं अभी वर्ण करना था परका अपने शरीरों को येशु के लहू से दोकर इन्होंने शुद और पवित्र किया है, कलंकित नहीं होने दिया फिर इन्होंने, जब इन्होंने एक बार येशु मसी के लहू से अपने आपको दोलिया है, तो फिर इन्होंने कलंकित नहीं होने दिया, ये वो लोग, ये वो से प्रधानों से संसार के हकीमों से अंकार की शक्तियों से हमारा यूद है उसमें हमें विजह प्राथ करना है और पहलत इमित्यों च्छे के बारा को जवाब पढ़ेंगे पावलुस कहता है कि विश्वास की अच्छी कुस्ति लड़ना है हम यूद के अंदर हैं इस अंतिम स अच्छे हासिल करना है ताकि हम भी लोग देखें और कहें कि हाँ ये विजह पाई वोग है और उस महा कलेशकाल में से निकले क्योंकि महा कलेशकाल जो परिशानी जो बुराइयां इस प्रत्वी पर चल रही हैं या हो रही हैं और भी भेंकर होने वाली है उसमें हम विजह ग्रोब आप सब्राशेते, आमें.